हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको Higher Self के बारे में बताने जा रही हूँ। Higher Self क्या होता है और कौन से वो संकेत हैं जिनके माध्यम से हमें पता चलता है कि हम अपने Higher Self से कनेक्ट हो रहे हैं। दोस्तों, Higher Self इंग्लिश के दो शब्द से मिलकर बना है, हायर यानी ऊंचा और सेल्फ मीन्स स्वयं से रिलेटेड। सरल शब्दों में Higher Self हमारी चेतना के ऊंचे स्तर या हायर वाइब्रेशंस को रिप्रेजेंट करता है। हमारी चेतना का यह ऊंचा स्तर ब्रह्मांडीय चेतना का हिस्सा होता है, जिसके जागृत होने पर हम अपने जीवन के उद्देश्य यानी लाइफ पर्पस को सरलता से प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, सभी प्राणी इस धरती पर किसी न किसी उद्देश्य से जन्म लेते हैं और जब तक इस धरती पर आने का उनका वह उद्देश्य पूरा नहीं हो जाता, तब तक वे बार-बार इस धरती पर विभिन्न रूपों में जन्म लेते रहते हैं या फिर कहें तो वह जीवन मरण के चक्र में उलझे रहते हैं। धरती पर उस उद्देश्य को प्राप्त करने और उसे पूरा करने के लिए हमें अपनी चेतना को उसके उच्च स्तर तक पहुंचाना होता है, यानी कि हमें अपनी चेतना को लोअर वाइब्रेशन से हायर वाइब्रेशन में पहुंचाना होता है, जिससे वह यूनिवर्स की एनर्जी के साथ अलाइन हो सके और हम अपने जीवन के उद्देश्य को पूरा कर सकें। दोस्तों, अपने Higher Self से मिलने के कई तरीके होते हैं। हम योग, आसन, प्राणायाम, ध्यान आदि के द्वारा अपने Higher Self को महसूस कर सकते हैं। आपका Higher Self आपको किसी भी रूप में दिखाई दे सकता है, किसी महिला के रूप में, पुरुष के रूप में, चाहे आपकी पहचान कोई भी क्यों ना हो। यह एक जानवर, एक रंग और एक ऊर्जा के रूप में भी आपको दिखाई दे सकता है। कभी-कभी जब आपकी वाइब्रेशंस बढ़ती हैं तो आपका Higher Self आपको खुद ही कांटेक्ट करने की कोशिश करता है। इसमें सबसे पहले जो संकेत होता है कि आपका Higher Self आपको कांटेक्ट करने की कोशिश कर रहा है, वह है वन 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 दिखना। ये नंबर आपको कहीं भी दिख सकता है, अपनी रिस्ट वॉच पर, कमरे की घड़ी में, मोबाइल पर, गाड़ी की नंबर प्लेट में, किसी बिल पर, आप रास्ते में कहीं जा रहे हैं वहाँ पर या कहीं भी। अगर ये नंबर आपको बार-बार दिख रहा है तो समझ जाइए कि ये आपके Higher Self की आपको कॉलिंग है।
दोस्तों, दूसरा साइन है आप ज़्यादा से ज़्यादा अकेले रहना या प्रकृति के साथ रहना पसंद करने लगते हैं। आप हर उस व्यक्ति से दूर हो जाते हैं जो निगेटिव सोचता है या उसकी निगेटिविटी का इम्पैक्ट आपके जीवन पर पड़ने लगता है। इसके साथ ही अगर आपके खुद के मन में निगेटिव विचार आते हैं तो इन थॉट्स को आप पॉजिटिव थॉट्स में बदल देते हैं। निगेटिविटी आप पर अधिक समय तक हावी नहीं रह पाती, आप जल्दी ही स्टेबल हो जाते हैं। तीसरा संकेत है आपको ज़्यादा से ज़्यादा मेडिटेशन करना अच्छा लगने लगता है। आप भले ही कोई भी काम क्यों ना करते रहें, आपके अंदर सेल्फ मेडिटेशन चलता रहता है, जो इस बात का संकेत है कि आप लोअर वाइब्रेशन से हायर वाइब्रेशंस की ओर बढ़ चुके हैं। दोस्तों, अगला संकेत है आपके सपने ज़्यादा से ज़्यादा स्पष्ट हो जाते हैं और आपको अपने सपनों के माध्यम से अपने अगले स्टेप की जानकारी मिल जाती है कि आगे आपको क्या करना है। आप अपने पर ज़्यादा फोकस करने लगते हैं, आत्मचिंतन और आत्ममंथन करने लगते हैं, सही गलत की पहचान और ज़्यादा क्लियर हो जाती है, अपनी इंट्यूशन की सुनने लगते हैं और उसी के अकॉर्डिंग काम करने लगते हैं। दोस्तों, अगला साइन है आप फ्रीडम महसूस करने लगते हैं। कोई भी काम करते समय आप अपने दिल की सुनने लगते हैं। आपको ये फ़र्क नहीं पड़ता दूसरे इस बारे में क्या सोचेंगे, क्या कहेंगे। आपके अंदर से जो फीलिंग आती है आप वही होते हैं। आप बनावटीपन से बहुत दूर हो जाते हैं। आप लाइफ को एक अलग तरह से एंजॉय करने लगते हैं। कुछ नया काम शुरू कर सकते हैं जो आपके लाइफ पर्पज़ से रिलेटेड होगा और आपने ऐसा पहले कभी महसूस नहीं किया होगा। आपको अंदर से उस काम को करने पर एक सेटिस्फेक्शन, एक खुशी मिलेगी जो बिल्कुल अलग तरह की होगी। आप लाइफ को नए तरीके से जीना शुरू कर देंगे। दोस्तों, अगर ये सब संकेत आपको अपने जीवन में मिलना शुरू हो गए हैं तो समझ जाइए आप बिल्कुल सही दिशा में हैं और अपने Higher Self के बहुत करीब हैं। आप यूनिवर्स की एनर्जी के साथ अलाइंड हो गए हैं और जल्दी ही उस स्टेज पर पहुंच जाएंगे जहां आपकी हर विश मैनिफेस्ट होने लगेगी। आप अपने Higher Self की वाइब्रेशंस में रहें। इसी के साथ मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।